आज हम आपको रोटेशनल मोशन का बहुत ही इंपार्टेन चॉपिक आयंगुलर मोमेंटम डिसकस करने जा रहे हैं आयंगुलर मोमेंटम जैसे जब कोई अब्जेक्ट इस्टेट लाइन मोशन करने हैं लीनियर मोमेंटम करता है तो उसमें एक टर्म मोमेंटम होता है तो उसमें लीनियर मोमेंटम होता है तो लीनियर मोमेंटम को पी से दिनोट करते हैं पी एक्वल्टू होता है मास इंटू वेलासिटी लीनियर मोमेंटम मास और वेलासिटी के उपर डिकट करता है जिस direction में velocity होती है उसी direction में linear momentum होता है तो यह vector quantity है और इसका linear momentum है और जब हम कोई किसी object को किसी axis पर rotate कराते है या कोई object किसी axis पर rotate करता है तो उसमें जो momentum होता है वो angular momentum है so angular momentum is moment of linear momentum is moment of linear momentum is angular momentum it is represented by LRJ LRJ so L equal to हम ऐसे लिए सकते हैं R cross P this is derived formula this is most important relation this is derived formula derived formula this is where R is position vector and P is linear momentum R is position vector position vector and P is linear momentum linear momentum linear momentum ऐसे लिए सकते हैं और इसको हम जब इसको magnitude के फर्म में लिखेंगे magnitude के फर्म में इसमें L equal to L equal to यह M V R लिखते हैं M V R अब यह फर्मूला कैसे डिराइब किया गया है according to according to second law of rotation according to second law of rotation torque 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 equal to DL upon DT ऐसे लिख सकते हैं तो torque यह tau DT equal to हम लिख सकते हैं DL और इसको तो DL equal to हम ऐसे लिख सकते हैं torque को लिख सकते हैं R cross F DT लिख सकते हैं और यह इसको ऐसे लिख सकते हैं R cross F DT ऐसे लिख सकते हैं R cross F DT F DT यह impulse होता है तो F DT equal to F DT equal to impulse change in momentum बिख सकते हैं या इसको DP को ऐसे बिख सकते हैं तो ये DL equal to हम बिख सकते हैं DL equal to R cross ये DP ऐसे तो L equal to हम जाएगा L को लिख सकते हैं R cross P इसे डिराइज फामुला Day to day life में angular momentum का example जैसे कोई ट्वाय है और वो अपने axis के बाओ rotate कर आँ ट्वाय ये अपने axis के बाओ रोटेट करा है ये ऐसे रोटेट करा है तो ये जब रोटेट करता है आपने देखा होगा कि जैसे कोई twice किसी axis के बाओ रोटेट करता है तो वो balance condition में होता है और जैसे ही उसका rotation रूप जाता है वो गिड़ जाता है उसका result होता है एंगलर मोमेंटम नेक्स्ट जैसे कोई example है जैसे बाइक है और चलती ही बाइक पर हम पैर उपर कर लेते हैं लेकिन जब बाइक रूकी हुई होती है तो उस condition में पैर उपर नहीं कर सकते हैं बाइक गिर जाती है तो यह एंगलर मोमेंटम की वज़े से होता है जब चल रही होती है तो उस condition में एंगलर मोमेंटम कंजर होता है तो इसमें जब external force इसके बाद बताएंगे इसके बाद बताएंगे पहले हम आपको आंगलर मोमेंटम इसका यह वेक्टर होता है और इसका direction कैसे इसके रिफाइन करते हैं यह सब के बारे भी डिसकस करने जा रहे है तो यह वेक्टर क्वांटिटी है वेक्टर है दूसरा पॉइंट है यह इसका SI unit SI unit किलोग्राम मीटर स्क्वाइर पर सेकेंड इसका SI unit होता है यह दूसरा पॉइंट है और आंगलर मोमेंटम को इसको अब इसको अब इसको अब इसको अब इसको अब इसका डिरेक्शन कैसे फाइन करते हैं जैसे जब कोई पार्टिकल जब कोई पार्टिकल इसका रेडियस आर है और जब कोई पार्टिकल है इसका मास्क M है यह पार्टिकल ऐसे वी विलास्ती से मोशन कर रहा है और इसका एंगुलर जो विलास्ती है वो ओमेगा है तो इस कंडिशन में इसका एंगुलर मोमेंटम एल इक्वल तू एल एक्वल तू यह हो जाएगा इसका डाइक्षण लीने मोमेंटम की इक्वल तू एंवी होता है और इसका डाइक्षण देखो जो हैंड को ऐसे लिग ढहेंगे और वेलास्ती के क्वल डारेक्षण में इसका डारेक्षण आउट्वर्ड होगा जैब पार्टिकल अपवर्ड बार्ट इस तरीकस्ट मोशन क लिए कोई यह पार्टिकल है इसमें इक पार्टिकल है और मोंक्री सब्सक्राइब कर रहा है इसका है इसका रेटीएस है और इसका आउगळाल मिलास्की होमिगा है तो उस कंडिशन में इस यो डाउन separate अटेорм जो एंगलर मोमेंटम का डारेक्शन होगा वो डाउंवर्ड डारेक्शन होगा, इनवर्ड होगा अब हम समझ सकते हैं जैसे कंपोनेट्स के फॉर्म में जैसे वए आक्सिस है और इसमें एक पार्टिकल है इस जगे है और इसकी वेलास्टी यह वेलास्टी है इसको हम दो components में लिख सकते हैं जैसे यह ऐसे motion कर आए पार्टिकल इस axis के बहुत ऐसे motion करा तो इसका दो component होगा एक टेंजन्सियल होगा विलास्टीक का और एक एक radial component होगा यह radial है और इसके horizontal से यह थीटा एंगल बना रहा है तो यह आर है तो वी का दो कमपनेंट होगा यह वी कास थीटा और इस डिरेक्शन में वी साइन थीटा होगा तो वी साइन थीटा टेंजेंशियल कमपनेंट है और वी कास थीटा यह रेडियल कमपनेंट है तो जो एंगलर मोमेंटम इसका हो जाएगा एंगलर मोमेंटम यह व यह इसका एंगलर मुल्टम डेयर आएसे हम लिए सकते हैं यह टेंजेंशियल कंपोनेंट है वलास्की का और यह रेडियल कंपोनेंट वलास्की का है तो टेंजेंशियल कंपोनेंट वो रिस्पांसिबल होगा मोशन के लिए अईसे हम इसको व्याश्थि को हमें कम्पोनेमORE किया है ऐसे हम रेडियस को भी लेडियस दाटर को है और यहां कोई पार्डिकल है उसकी वह वी वेलास्टी से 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 मोशन कर रहा है और इसको पीछे की तरफ ऐसे बढ़ा दे रहा है तो यहां से यह सपोर्ड यह अंगल थीटा है इसका इसको आको अवी के दो कमपरेंट कर सकते हैं और आफ के भी आफ कोभी तोड़ सकते दो कुड़ होना न फिटा है और प्रपंटिकुलर कर देंगे यह इसे तो या वेक्टर है मैं व fact तो आयुक यह अलगा कंपेरट प्यार चैनल ती ता है और सवाइन ती Av तो इसमें R sin θट और यह R cos θट तो R को हमने दो टुकडों में तोड़ लिया एक R sin θट यह perpendicular है और R cos θट तो इसको हम जो इसका एक पार्टिकल है उसका मास M है और वो वो ऐसे रोटेट कर रहा है इसमें यह ऐसे रोटेट कर रहा है तो यह हो जाएगा जो पार्टिकल है उसका माउस एम है तो उसका लिलियर मोवेंट टीव जाएगा तो इसमें अंगला मोवेंट अल इक्वल टू एम वी आर साइन फीटा हम दिख सकते इसको नेक्स्ट इसको कार्डिजन कॉडिनेट में भी समझ सकते हैं जैसे अंगलर मोमेंटम को कार्डिजन कॉडिनेट में तो एल इक्वल टू एल इक्वल टू आर प्रॉस पी होता है आर पोजीशन रीक्टर है तो उसको टू डाइमेंशन में हम लिख सकते हैं आई एक्स कमपोनेंट है और एक वाई कमपोनेंट तो पी को भी हम दो डाइमेंशन में लिख सकते हैं I P X X component plus J P Y this is Y component और angular momentum L equal to हम ऐसे लिए सकते हैं I L X plus J L Y ऐसे लिए सकते हैं तो इसको हम जैसे एल इक्वल टू होता है यह आई आर क्रास पी तो आर की जगे आई एक्स प्लस जे वाई यह लिख सकते हैं अब क्रास आई पी एक्स प्लस जे पी वाई ऐसे लिख सकते हैं आब तो वाई यह वाई पी यह हो जाएगा यह हो जाइगा पी यह हो चो इससे से बैढ़ी करो y by j x i equal to j cross i equal to minus k होता जैसे i j k हम इस पॉर्म में i j k तो j cross i यह इस तरीके से ऐसे बना सकते हैं तो यह हो जाएगा i cross j equal to k j cross i equal to minus k तो इस जगे हो जाएगा यह ypx ypx और यह minus k हो जाएगा और इसको इससे multiply करेंगे तो plus x py और यह k वेक्टर हो जाएगा तो इसमें l, l का component यह इस तरीके से लिखा है तो इसमें जो angular momentum है उसमें x जो एक component उसका एक inward direction में इसका दोनों दो component है तो x py यह तो direction outward होगा angular momentum का direction outward है और यह ypx यह inward direction है तो इसमें दोनों को ऐसे भी लिख सकते है यह positive है इसका मतलब outward direction में component angular momentum और यह inward direction में component है और दोनों को combination है यह next is conservation of angular momentum conservation of angular momentum angular momentum, if no torque acts on a system, if no torque acts on a system, on a system, then total angular momentum is conserved, total angular momentum of a system, of a system is conserved, that is, according to second law of rotation, torque equal to dL upon dt, अगर हम टार की वैल्यू जीरो कर जेते हैं, तो dL y dt equal to 0, तो L equal to constant, angular momentum constant हो जाता, ये, जैसे हम इसको प्रूब कर सकते हैं, L equal to I omega, ऐसे ये प्रूब कर सकते हैं, तो आप जानते हैं, एकर्डिन टू, चटनल आफ रोटेशन, L equal to, जैसे आफ equal to MA होता है, वैसे हम लिख सकते हैं, है तार्ग यक्वल तु ईर्फा तार्ग ऊच्वाइव्फा कि यह नहीं सकते है और CYACY होता है टियल मैडी टी क्वाफ़ तू आई अल्फा है कि यह जाएगा टील यहलो को आओ अपा वींगे पिले को भी मे पिले को बीवित प्रेजन से यह पुड patients moment of herencia and angular velocity. जिस एस्टर्न फोर्स की वैली जीरो होती है, एस्टर्न फोर्स जीरो होता है, को एस्टर्न फोर्स नहीं लगता, is not torque equal to 0, no, no external, external torque, torque is applied, no external torque is applied, then 0 equal to dL by dt, L equal to constant, और इसकी जीरो हम i omega, लिएंग i omega equal to constant, तो इसमे ऐसे लिए सकते है, जैसे किसी object की अगर moment of inertia जादा है, तो उसका angular velocity कम होता है, और किसी object का अगर angular velocity जादा है, तो उसका moment of inertia कम होता है, एक दूसरे की universally proportional होते है, moment of inertia और यह जब कोई external कार्क नहीं लगता, तो आज के लिए इतना, next class में, हम next topic discuss करेंगे, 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 करेंगे,